यूपी में सहारनपुर के पास देवबंद में यूपी की योगी सरकार एंटी टेरर स्क्वाड स्थापित करना चाहती है। देवबंद में ही इस्लामिक सेमिनरी दारुल उलूम भी है। वैसे राज्य के 4 अन्य शहरों में भी ये एटीएस कमांडो यूनिट सेटअप की जाएगी। लेकिन योगी के मीडिया एडवाइजर शलभ मणि त्रिपाठी की ये ट्वीट यूपी सरकार के मकसद को लेकर काफी कुछ कहती है। क्या कहती है ये ट्वीट, देखिएगा। तालिबानी बर्बरता के बीच योगी जी ने तत्काल प्रभाव से देवबंद में एटीएस कमांडो सेंटर खोलने का फैसला किया है। युद्ध स्तर पर काम शुरू हो चुका है। यही नहीं, अपनी दूसरी ट्वीट में शलभ मणि त्रिपाठी लिखते हैं, देवबंद में अभी एटीएस यूनिट खुली भी नहीं कि इस बीच आतंकियों के पैरोकारों और उनके मुकदमे वापस लेने वालों के पेट में भीषण दर्द शुरू हो गया है। आतंक, तालिबान, एंटी टेरर स्क्वाड और देवबंद के बीच ये कैसा कनेक्शन ढूंढ रहे हैं बीजेपी के लोग और यूपी की योगी सरकार। वैसे योगी जी और मोदी जी के मन की बात समझना दरअसल इतना मुश्किल भी नहीं। शलभ मणि जी ने उसका स्वयं खुलासा कर दिया। विधानसभा चुनाव से पहले एटीएस सेंटर खोलने के योगी सरकार के इस राजनीतिक दांव को समझेंगे, लेकिन उससे पहले आपको एक वीडियो दिखाना चाहता हूं। यूपी के बिठूर के बीजेपी विधायक अभिजीत सिंह सांगा का वीडियो है ये। खुलेआम सांप्रदायिक नफरत बांट रहे हैं, धमकी दे रहे हैं, इलाके से मुहर्रम के दौरान ताजिया का जुलूस नहीं जाने दिया जाएगा। 19 तारीख को है मुहर्रम, यानी कि गुरुवार को, थर्सडे को। बोल रहे कि इलाके को करबला नहीं बनने दिया जाएगा। पहले ये वीडियो देख लीजिए आप।
मुझे पूरा विश्वास है कि साथियों, आज देश में मोदी की सरकार है और प्रदेश में योगी की सरकार है, और योगी की सरकार में ऐसे अराजक तत्व कि ये हैसियत नहीं पड़ेगी कि यहाँ की धरती पर आकर के करबला बनाने का काम करें या कोई ताजिया दफनाने का काम करे, ये उनकी हिम्मत नहीं पड़ेगी। आज ये मैं चुनौती देने का काम उन लोगों को करता हूँ। और आने वाली तारीख को, कौन सी तारीख बन रही है? 19 तारीख को विधानसभा चल रही होगी, लेकिन मैं आपको विश्वास दिलाता हूं, अगर यहाँ ताजिया उठेगा तो लखनऊ की विधानसभा में छोड़ दूंगा और यहाँ पर आकर के बैठने का काम करूंगा। और यहाँ पर बैठ करके इस कार्यक्रम को हमेशा के लिए रोकने का काम साथियों उस दिन यहाँ पर कर दिया जाएगा।
जो लोग जिस धर्म में वो पैदा हुए उसको ही ठीक से नहीं समझ पाए तो वो दूसरे धर्मों के महत्वपूर्ण पड़ाव, उसके इतिहास को क्या समझेंगे, उसके फलसफे को क्या समझेंगे। अभिजीत सांगा इस्लाम में करबला के मायने को क्या समझेंगे। करबला धर्म को बचाने के लिए शहादत थी। पैगंबर मोहम्मद के नवासे इमाम हुसैन, उनके परिवार और संगी साथी 72 लोगों को छल के द्वारा मौत के घाट उतारा गया था। कातिलों ने 6 महीने के बच्चे अली असगर को भी नहीं बख्शा। उस ऐतिहासिक वाक्य के बारे में जब जब पढ़ता हूं तो रोंगटे खड़े हो जाते हैं। ताजिया हजरत इमाम हुसैन की कब्र का प्रतीक होता है। खासतौर पर शिया मुसलमान मुहर्रम के दिनों में उसी शोक की घड़ी को याद करते हैं। अभिजीत सांगा पहले भी अपने विवादित बयानों के लिए सुर्खियां बटोरते रहे हैं, लेकिन आज आपको कुछ और भी बताना जरूरी है। संदर्भ अफगानिस्तान का है, तालिबान का है, लेकिन कहानी भारत की है। यहां एक ऐसी बहस शुरू हो चुकी है जो अव्वल होनी ही नहीं चाहिए। समाजवादी पार्टी के सांसद Shafiq ur Rehman Barq का बयान आता है कि जिसमें वो तालिबानियों को भारतीय स्वतंत्रता सेनानियों से तुलना करते हुए दिखते हैं। बामियान में बुद्ध की ऐतिहासिक मूर्ति तोड़ने वाले यही तालिबानी, IC 814 Indian Airlines plane hijack करने वाले यही तालिबानी, आतंकी ओसामा बिन लादेन को पनाह देने वाले तालिबानी। जो तालिबानियों के पुराने शासन, उनकी हिस्ट्री, उनकी ट्रैजेक्टरी, उनकी मानसिकता, उनकी धार्मिक कट्टरता से वाकिफ है, वो ये कैसे कह सकता है कि तालिबानी वैसे ही स्वतंत्रता सेनानी है जैसे कि हमारे देश की आजादी के लिए लड़े नेता। लेकिन दुख इस बात का है कि ऐसे बयान एक जिम्मेदार नेता दे रहा है, दिए हैं। यही नहीं बल्कि एक दूसरे मुस्लिम धार्मिक नेता सज्जाद नोमानी का भी बयान आता है कि तालिबानियों को सलाम कि उन्होंने दुनिया की सबसे मजबूत सेनाओं को शिकस्त दी। Sajjad Nomani All India Muslim Personal Law Board के सदस्य हैं।
दरअसल आतंकी और धार्मिक कट्टरता की मानसिकता का समर्थन देने वाले यही लोग हैं जो दूसरे धर्म के लोगों से सेकुलरिज्म और धार्मिक उदारवाद की उम्मीद रखते हैं, लेकिन अपने धर्म से जुड़े किसी कट्टरपंथ विचारों से खुद को दूर रखना तो दूर, उसकी वकालत करते दिखते हैं। ऐसे समय में जब भारत में सेकुलरिज्म को बचाए रखने की जद्दोजहद है, वहीं एक कट्टर इस्लामिक विदेशी संगठन के लिए भारत के कुछ मुस्लिम नेताओं का समर्थन भरा बयान काफी निराशाजनक है। नमस्कार, मैं हूं आपका न्यूज़ बाज Prabhat Shunglu. मेरा आज का सवाल, क्या भारत जैसे लोकतंत्र में मुस्लिम नेताओं को तालिबान का समर्थन करना चाहिए? अपने जवाब हां या ना में जरूर दीजिएगा। उधर तालिबानियों ने अफगानिस्तान पर कब्जा किया और वहां की जो शुरुआती तस्वीरें और वीडियो आए उनसे नए अफगानिस्तान का स्वरूप दिखाई देने लगा। कब्जा करने की बाद की यह पहली तस्वीर है, ये जो देख रहे हैं आप अपनी स्क्रीन पर। कुछ तालिबानी नेता बैठे हुए हैं और उनके पीछे बंदूकधारी। Shafiq ur Rehman Barq या फिर सज्जाद नोमानी को ये तस्वीरें नहीं दिखी थी क्या? कई देशों के साथ साथ भारत को काबुल में अपनी एम्बेसी और सभी काउंसलेट जो अफगानिस्तान में काउंसलेट थे 4-5 शहरों में, वो भी बंद करने पड़े। एम्बेसी के लोगों को सुरक्षित भारत लाया गया। क्या इससे भी खौफनाक कोई मंजर हो सकता है? किसी दूसरी पार्टी की सरकार बनने पे क्या सभी एम्बेसियां तमाम देशों की बंद हो जाया करती हैं? जाहिर है तालिबान या तालिबानी कोई पार्टी नहीं जो लोकतंत्र के रास्ते काबुल की सत्ता पर पहुंचे, लेकिन सज्जाद नोमानी भारत से तालिबानियों को हिंदी मुस्लिम का सलाम भेजते हैं। अब पता नहीं Mullah Baradar ने उनका यह सलाम कबूल किया अब तक या नहीं। मुल्ला अब्दुल गनी एक आंख वाले तालिबानी सरगना मुल्ला उमर के करीबी थे, उनके डिप्टी मुल्ला उमर उन्हें भाई मानते थे, इसलिए मुल्ला बरादर यानी ब्रदर, भाई। राष्ट्रपति गनी देश छोड़कर भाग चुके हैं। तालिबानियों से खौफजदा अफगानिस्तान की जनता हजारों की तादाद में पलायन कर रही, लेकिन भारत में Shafiq ur Rehman Barq, सांसद Shafiq ur Rehman Barq और नुमानी जैसे All India Muslim Personal Law Board के सदस्य तालिबानियों को सैल्यूट कर रहे हैं, उन्हें स्वतंत्रता सेनानी बता रहे हैं। काबुल एयरपोर्ट पर टेक ऑफ करते अमेरिकी ट्रांसपोर्ट एयरक्राफ्ट पर वहां के आम अफगानी लटक रहे हैं। वो हमने भीड़ देखी, वीडियो देखा, पूरी हुजूम देखी, पूरी दुनिया ने देखा। 3 लोग तो मिड एयर जहाज से गिरे, विभत्स तस्वीरें। जाहिर तौर पर उन्होंने अपनी जान भी गंवाई। उस हवाई जहाज के पहियों से मानव अवशेष मिले। लेकिन नोमानी और बर्क शायद ये वीडियो अब तक देख नहीं पाए हैं या देख के भी अनदेखा कर रहे हैं। ये तालिबानियों के खौफ से कौन लोग भाग रहे थे जिन्होंने अपनी जान गंवाई? तालिबानियों की प्रेस कॉन्फ्रेंस जिसमें विदेशी पत्रकार बुलाए गए, ये सच है, महिला पत्रकार भी थी, मगर उनकी ड्रेस कोड वेस्टर्न कतई नहीं थी। वो नहीं थी ड्रेस कोड या ड्रेस जो वो पहले पहनती आई थी पहले के शासन में। यानी तालिबानियों के खौफ में उनकी ड्रेस भी बदल चुकी थी। उसी प्रेस कॉन्फ्रेंस में एक अफगानी महिला पत्रकार ने तालिबानियों से पूछा, क्या आपके शासन में महिला पत्रकार पहले की तरह काम कर पाएंगी? तो उधर से उन्हें हाथ दिखाया गया कि नई सरकार फैसला करेगी। वहां मौजूद दूसरे पत्रकारों ने बताया, जो इंटरनेशनल टेलीविजन चैनल्स पे हमने देखा, कि तालिबानियों का बोलने का अंदाज, कहने का टोन सही नहीं लगा उनको। जब ये सवाल पूछे गए और भी जो सवाल पूछे गए उनसे पॉइंट ब्लैंक। लेकिन सज्जाद नोमानी का तो मानना है कि तालिबानी जब काबुल में घुसे तो उनको जरा भी गुरूर और घमंड नहीं था। ये यहां से बैठ के उन्होंने देख लिया था। वो नौजवान यानी तालिबानी नौजवान काबुल की सरजमी को चूम रहे थे, ये कहना है नोमानी का। उनके जज्बे को सलाम। ये नोमानी और बर्क जैसे नेता ही हैं जो किसी भी हिंदुत्ववादी सांप्रदायिक घटना की जमकर मजम्मत करते हैं। करनी भी चाहिए, हर उस नागरिक को ऐसी घटनाओं की मजम्मत करनी चाहिए जो भारत के इंक्लूसिव संविधान में विश्वास रखता है। लेकिन नोमानी और बर्क का यह बयान शर्मनाक ही नहीं बल्कि उनके दोगलेपन को भी दिखाता है। तालिबानियों के समर्थन में अपना सलाम भेजकर उनके स्वतंत्रता सेनानी बताकर उन्हें वो ना तो भारत की धर्मनिरपेक्षता को समझ पाए हैं और ना ही अपने धर्म के अच्छे वकील कहलाने लायक हैं। जबकि इनमें से एक संसद में अपने क्षेत्र के लोगों का चुना हुआ नुमाइंदा है और दूसरा मुस्लिम धर्म से जुड़े पर्सनल लॉ का जानकार और इससे जुड़े देश के सबसे बड़े संगठन का अहम सदस्य।
वापस लिए चलता हूं देवबंद, जहां योगी सरकार के एक फैसले से राजनीतिक विवाद खड़ा हो गया। देवबंद में योगी सरकार एंटी टेरर स्क्वाड सेटअप करना चाहती है। इसके अलावा मेरठ, गौतम बुद्ध नगर, श्रावस्ती और बहराइच में भी इसी तरह के एटीएस यूनिट खोले जाएंगे। ये सरकार का फैसला आया, योगी सरकार का। लेकिन देवबंद में एटीएस के लिए 2000 स्क्वायर मीटर की जमीन सरकार ने आवंटित कर दी है। मतलब यहां पे तो काम जल्दी से जल्दी शुरू होने वाला है। सरकार को हक है किसी शहर में भी सरकारी महकमे या कमांडो दल गठित करने का, कुछ भी यूनिट सेटअप करने का। लेकिन देवबंद की इस्लामिक सेमिनरी भारत ही नहीं पूरी दुनिया में मशहूर है। आखिर वहीं से योगी जी एटीएस खोलने की शुरुआत क्यों कर रहे हैं, वो भी विधानसभा चुनाव से ठीक पहले? क्या संदेश देना चाहते हैं? क्या ये संदेश मुसलमानों के लिए है? क्या ये भी बीजेपी और योगी मोदी के पोलराइजेशन की जो व्यापक दांव है उसका हिस्सा है? अब वैसे योगी जी के मीडिया एडवाइजर शलभ मणि त्रिपाठी तो योगी जी के मन की बात का खुलासा कर ही चुके हैं कि जैसे ही यह फैसला लिया गया तो आतंकियों के पैरोकारों के पेट में दर्द होने लगे, ये बोल रहे थे वो। तो क्या समझा जाए? खबरें आई थी कि जुलाई में सहारनपुर से अलकायदा के 2 संदिग्ध आतंकवादी गिरफ्तार हुए थे। यानी जहां आतंकी गिरफ्तार हुए वहां एटीएस खुलना चाहिए, या देवबंद में एटीएस यूनिट सेटअप करने के राजनीतिक अर्थ भी हैं, और वो भी तालिबान से इस फैसले को जोड़ते हुए कि तालिबानी जो वहां पर कर रहे हैं या सत्ता में आ गए अफगानिस्तान में, उससे भी इसको जोड़ा गया। आखिर एटीएस वैसे कोई इंडस्ट्री या फैक्ट्री तो नहीं है जो सैकड़ों लोगों को रोजगार दे दे, तो ये रोजगार की मुहिम तो कतई नहीं कही जाएगी। रोजगार रिवाइवल और इकोनॉमी रिवाइवल की बात तो अहम है योगी सरकार के एजेंडे पर, लेकिन यह फैसला तो कतई उससे रिलेटेड नहीं दिख रहा। यूपी सरकार के फैसले पर राजनीतिक दलों ने सख्त आपत्ति जताई, लेकिन सवाल उठता है कि आतंक और देवबंद का नाम एक साथ लेकर यूपी की योगी सरकार किसके हितों को साध रही, उसके निशाने पर कौन लोग हैं? याद है एक बार मोदी मंत्री गिरिराज सिंह ने Deoband Islamic Seminary को आतंक की गंगोत्री बताया था। फिर उन्हें वहां बुलाया गया, न्योता दिया गया कि आइए आप भाई इस तरह का बयान दे रहे हैं, आइए देख जाइए एक बार। जिसके बाद उनको पता चला कि इसी दारुल उलूम ने देश को कई स्वतंत्रता सेनानी भी दिए हैं।
लेकिन मेरा आज का सवाल तालिबान और भारत के कुछ मुस्लिम नेताओं के बयानों से जुड़ा है। क्या भारत जैसे लोकतंत्र में मुस्लिम नेताओं को तालिबान का समर्थन करना चाहिए, तालिबानी सोच, कट्टर धार्मिक सोच को का समर्थन करना चाहिए? अपने जवाब हाँ या ना में जरूर दीजिएगा। तो ये थी आज की न्यूज़बाजी। फिर मिलेंगे एक नई न्यूज़बाजी के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।